Hello, good afternoon students, how are you? Hope all of you are doing well. स्वागत है आप सभी का teachers adda के यूट्यूब चैनल पे। तो एक बार ज़रा बता दिए आवाज़ वगैरह क्लियर आ रही है कि नहीं, ताकि आज की CTET की क्लास को स्टार्ट किया जाए। और जैसे कि आप जानते हैं कि जो CTET आपका हुआ था उसका रिज़ल्ट ऑलरेडी अनाउंस हो चुका है। तो जिन जिन का CTET निकल चुका है उन सभी को गुड लक। अब वो फर्दर अपने हायर एग्ज़ाम्स की क्या करें, प्रिपरेशन करें, लाइक डी ट्रिपल एस बी है, ई एम आर एस है, T G T P G T है, अदर स्टेट के सेंट्रल अदर स्टेट के एग्ज़ाम है, ठीक है, सेंट्रल एग्ज़ाम है। जिनका नहीं हुआ है वो हिम्मत ना हारे, वो अपनी तैयारी जारी रखे। दिसंबर या फिर मोस्ट प्रोबेबली जनवरी में फिर से आपका नया CTET आएगा, आप उसे दे। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, ठीक है। और जैसे कि आपको पता है आज की आपकी डबल वैलिडिटी सेल चल रही है, जिसमें किसी भी महापैक पे अगर आप एनरोल होते हैं तो अगर आप कूपन कोड यूज़ करेंगे वाई सेवन नाइन फोर तो आपको मिलेगा फ्लैट सेवेंटी सेवन परसेंट डिस्काउंट। तो आज की क्लास का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है वह यह पूछ रहा है, वह पौधा जो कीड़ों को फंसाकर खा जाता है, ड्रोसेरा, सूरजमुखी, अमरबेल या फिर आम, ठीक है। तो the plant that feeds and trap on insect is Drosera, sunflower, Cuscuta या फिर मैंगो। हाँ, बीएड वालों का रिजल्ट शो हो रहा है बट उसका कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है, बिकॉज अकॉर्डिंग टू अभी सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर से बीएड वाले मान्य नहीं है। नहीं, बीएड वन पेपर वन नहीं देगा, पेपर टू देगा। चलिए, तो वह कीड़ा जो पौधों को सॉरी जो आ, वह पौधा जो कीड़ों को फंसाकर खा जाता है, that is A will be the right answer, sundew will be the right answer. इसके अलावा आपकी एनसीईआरटी में कौन कौन से, नेपेंथिस, घटपर्णी, और कौन सा खा सकता है जो आपने मारियो में देखा है, वीनस फ्लाई ट्रैप, और आपका ब्लैडरवर्ट। तो ये सारे के सारे आपके कीटभक्षी या फिर मांसाहारी पौधे हैं। तो answer to this question will be A will be the right answer. Next thing is, कौन परजीवी संबंध दर्शाता है? Plus plus, plus zero, minus zero या प्लस माइनस, बताएं। तो इनमें से कौन सा आपका ऑप्शन परजीवी संबंध दर्शा रहा है? पहल पांडे नमस, नमस्कार बेटा।
तो कौन सा परजीवी संबंध दर्शा रहा है बताएं। चलिए तो देखिए, ए आपका क्या है, सहजीविता है, सिम्बायोटिज्म है, ठीक है। प्लस और जीरो ये आपका या तो आपका मृतोपजीविता हो सकता है या फिर आप सबका क्या हो सकता है, सहभोजता हो सकता है। मतलब आइदर इट विल बी, ठीक है, सैप्रोजोइक फॉर्म और इट विल बी कमेंसलिज्म। ये आपका असहभोजिता है, मतलब ये अमेंसलिज्म का एग्जाम्पल है। तो answer to this question will be plus और माइनस, जिसमें आपका एक जीव को फायदा होता है और दूसरे जीव को नुकसान होता है। मेरा एसएसटी में सबसे कम आया, कोई बात नहीं बेटा, तैयारी करें और अभी से, ठीक है, एनसीईआरटी पढ़ना चालू कर दीजिए। देखिए एनसीईआरटी जितना आप पढ़ेंगे, ठीक है, आप जितना अच्छी तरीके से एनसीईआरटी तैयार करते हो, फिर बाई चांस आप किसी का कोर्स लेते हो या फिर आप कहीं के नोट्स मंगवाते हो और जब पढ़ना चालू करते हो तो नोट्स क्या होता है, रिफाइंड फॉर्म होता है एनसीईआरटी का, या फिर किसी का भी पेड जो है वो क्या, वो आपको एनसीईआरटी का एक्सट्रैक्ट देता है, तो आपकी क्या डबल तैयारी होती है, ठीक है। तब आपके कंसेप्ट समझ में आने लगते हैं आपको कि अच्छा ये बात एनसीईआरटी ने इसलिए कही है, ठीक है। तो answer to this question will be D will be the right answer. Next thing is, एक पौधा जिसमें पोषण के स्वपोषी और विषमपोषी दोनों प्रकार मौजूद होते हैं, ठीक है, सुंदरी का पौधा, राइजोबियम, अमरबेल या फिर मटका संयंत्र या फिर घटपर्णी का पौधा। तो एक ऐसा पौधा जिसमें आपका, ठीक है, स्वपोषी और विषमपोषी मतलब ऑटोट्रॉपिक और हेटेरोट्रॉपिक दोनों प्रकार देखने को मिल रहे, कौन सा होगा बताएं। चलिए, तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर होगा, very good very good, answer to this question will be D, pitcher plant. ये आपका, ठीक है, फोटोसिंथेसिस कर सकता है और साथ ही साथ आपका ये कीड़े भी खाता है, तो ये हेटेरोट्रॉपिक भी है, तो D will be the right answer. Next thing is, rhizobium इसका एक अच्छा उदाहरण है, कीट पक्षियों का, सहभोजवाद का, परजीवी का या फिर इनमें से किसी का भी नहीं। तो राइजोबियम आपका अच्छा उदाहरण है किसका?
तो rhizobium is a good example of insectivorism, commensalism, ठीक है, पैरासिटिक या फिर आपका नन ऑफ दीज, ठीक है। Answer to this question will be D will be the right answer, none of these. Reason is rhizobium आपका रहता है किसमें? लेग्यूम्स की रूट्स में। तो राइजोबियम नाइट्रोजन देता है प्लांट को, प्लांट क्या देता है? खाना देते हैं राइजोबियम को। तो ऐसे रिलेशन जिसमें दोनों को फायदा होता है, ऐसे रिलेशन को हम बोलते हैं क्या? सिम्बायोटिक सहजीविता, जो कि ऑप्शन में है नहीं। D will be the right answer. Next thing is pernicious anaemia किसकी कमी के कारण होता है? बायोटिन की, प्रोटीन की, साइनोकोबालामिन की या फिर आपका लोहे की। पेरनीशियस एनीमिया जिसको हिंदी में निर्बल रक्तलापता भी बोलते, निर्बल रक्तलापता, ठीक है। तो ये किसकी कमी के कारण होता है? बायोटिन की कमी के कारण, प्रोटीन की कमी के कारण, साइनोकोबालामिन की कमी के कारण या फिर लोहे की कमी के कारण, बताएँ। चलिए, तो निर्बल रक्तलापता आपकी बॉडी में बेसिकली किसकी कमी के कारण होता है? एक विटामिन की, जिसका नाम है क्या? साइनोकोबालामिन, जिसे आप विटामिन बी ट्वेल्व के नाम से जानते हो। और ये विटामिन एनिमल ओरिजिन का होता है, मतलब ये आपकी बॉडी के अंदर ही सिंथेसाइज होता है by the action of some bacteria like E coli. Next thing is cellulose एक प्रकार का है, वसा है, कार्बन डाइऑक्साइड है, प्रोटीन है या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो cellulose is a type of fats, carbohydrate, sorry carbon dioxide है, प्रोटीन है या फिर नन ऑफ दीस। तो सेलुलोज क्या है बताएँ। तो सेलुलोज एक प्रकार का वसा है, कार्बन डाइऑक्साइड है, प्रोटीन है या फिर इनमें से कोई नहीं। Sir I am new student, welcome. Animal का नाम बताओ तुम्हारे अंदर।
चलिए, तो very good, answer to this question will be D will be the right answer. Cellulose is a type of complex carbohydrate और एंड द ओनली कार्बोहाइड्रेट, और एकमात्र ऐसी शर्करा, ये आपकी जटिल शर्करा है और एकमात्र ऐसी शर्करा जो कि नहीं पचाई जा सकती इंसानों द्वारा और मांसाहारियों द्वारा। तो बाकी सारी शर्करा आप पचा सकते हो बट सेलुलोज आप नहीं पचा सकते। तो answer to this question will be, ठीक है, D will be the right answer. Next thing is, amoeba का पोषण का तरीका होता है सेप्रोट्रॉफिक, स्वपोषी, होलोजोइक या फिर सहजीवी। तो the mode of nutrition in amoeba is saprotrophic, autotrophic, holozoic या फिर symbiotic. Thank you so much sir, I have cleared both paper along with BEd exam. Congratulation Nibha Thakur. तो बताइए अमीबा किस तरह से खाना खाता है? तो वेरी गुड, तो अमीबा के खाना खाने का तरीका क्या होता है? लेट अस सपोज ये कोई पैरासाइट है, अमीबा इसके चारों तरफ में अपनी मेम्ब्रेन से, ठीक है, फॉल्स प्रोजेक्शंस बनाएगा, ठीक है, इनको सूडोपोड्स बोलते हैं, पादाप बोलते हैं, और इसको नेक्स्ट स्टेप में एनगल्फ कर लेगा। तो ये अंदर आ गया फूड, ठीक है, फिर इसको डाइजेस्ट करके खत्म करेगा। तो जब भी माउथ की फॉर्मेशन हो या फिर माउथ जैसे स्ट्रक्चर से कोई चीज एंगल्फ करी जा रही हो, ऐसे न्यूट्रिशन को हम बोलते हैं होलोजोइक, ठीक है, that is C will be the right answer. Next thing is, विश्व में बाघ की कितनी उप प्रजातियाँ हैं? ठीक है, तो how many species of tigers are present in the world? Welcome Uday Kumar ji. तो विश्व में बाघ की कुल कितनी उप प्रजातियाँ हैं? तो answer to this question will be there are total of nine sub species of tiger in the world. हर साल हम 29 जुलाई को बनाते हैं क्या? बाघ दिवस। और सबसे बड़ी जो टाइगर स्पीशीज है वो है आपकी साइबेरियन टाइगर, ठीक है। तो 19 73 में प्रोजेक्ट टाइगर चालू हुआ था और अभी परसों ही, ठीक है, फिफ्टी फोर्थ टाइगर रिजर्व बना है इंडिया में। ठीक है, तो आप सभी का होमवर्क ये है, आपको ये बताना है कि जो फिफ्टी फोर्थ टाइगर रिजर्व है वो कौन से, उसका नाम क्या और कौन से राज्य में बना है। नेक्स्ट थिंग इज, निम्नलिखित में से किसे पशु स्टार्च के रूप में जाना जाता है? सेलुलोज, ग्लूकोज, ग्लाइकोजन या फिर पेक्टिन। सर CTET का रिजल्ट निकाल दो ना मेरा, क्लास के बाद निकाल दूंगा भाई। चलिए तो जल्दी बताएं। तो answer to this question will be glycogen is said to be as the animal starch. जैसे प्लांट में स्टार्च रिजर्व फूड होता है, वैसे एनिमल्स में आपका ग्लाइकोजन रिजर्व फूड होता है। तो C will be the right answer. Next thing is, निम्नलिखित में से कौन सा खनिज हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए आवश्यक है? ठीक है, सोडियम, सल्फर, ब्रोमीन या पोटेशियम। यूपीएससी मिशन निकाल दूंगा भाई, थोड़ा सा सब्र कर लो। तो बताइए, which of the following minerals is essential for controlling heart beat? तो answer to this question will be, चलिए तो answer to this question will be, देखिए जब भी हार्ट बीट की बात करते हैं तो हार्ट क्या है, एक मस्कुलर ऑर्गन है। मस्कुलर ऑर्गन जब भी कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो कैल्शियम और मैग्नीशियम तो चाहिए चाहिए, बट इसमें एक्शन पोटेंशियल जनरेट करने के लिए, इसको पंप कराने के लिए आपकी पोटेशियम की भी आवश्यकता होती है। तो इन तीनों के एलिमेंट की दम पे आपका, सर मैं पास नहीं हो पाई, 81 आए हैं, कोई बात नहीं बेटा, CTET हर साल होता रहता है दो बार, दिसंबर जनवरी वाले की अभी से तैयारी चालू कर दो। D will be the right answer.
चलो तो D will be the right answer. Next thing is, मुंह में कितने अर्घ चवर्णक दांत पाए जाते हैं? How many premolars teeth are found inside our mouth? Sir बहुत दुख हो रहा है, कोई बात नहीं। देखो जब कोई चीज नहीं मिलती तो थोड़ी बहुत आती ही है, क्या बोलते हैं, थोड़ा बहुत मूड चेंज होता ही है। भाई मेरे को भी नहीं मिला था, मेडिकल नहीं मिला था। When I was giving my medical exams, AIPMT में 0.3% से रह गया था और स्टेट पीएमटी में नियर अबाउट 8 मार्क्स से रह गया था। तो दुख होता है, सभी को होता है, ठीक है, बट कोई बात नहीं ना, फिर से तैयारी करो। हाँ बेटा लेंगे। चलो तो answer to this question will be, मुंह में कितने अर्घचवर्णक दांत पाए जाते हैं? D will be the right answer. Total 8 होते हैं। देखिए हमारे पास इंसाइजर होते, कृंतक 8 होते, ठीक है, कैनाइन होते, रुदनक 4 होते, ठीक है, प्रीमोलर होते कितने? 8 होते, ठीक है, और मोलर चवर्णक कितने होते? 8 होते, बट कुछ मोलर आपके 18 साल कंप्लीट होने के बाद निकलते हैं। तो 8 4 12, 12 8 20, 20 8 28 और 28 और 4, तो ये हो गए टोटल कितने? 32 दांत, ठीक है। बट सभी के 32 आए ये गारंटी नहीं है, ठीक है। तो answer to this question will be D will be the right answer. खमीर, मशरूम और ब्रेड मोल्ड में पोषण के तरीके किस प्रकार का इस्तेमाल किए जाने वाला शब्द है? स्वपोषी, कीट खाने वाला, मृतोपजीवी या फिर परजीवी। निकल जाएगा शीतल, थोड़ा सा बस। अब तुमको देखो इस बार दिया था तो तुम्हें यह समझ में आ गया होगा क्वेश्चन कैसे बनाए जाते हैं और किस लेवल से आते हैं, ठीक है। तो इस बार तुमने देखा होगा थोड़ा बहुत साइंस टच कर दी थी, तो यही ना सोच के कि साइंस नहीं आएगी, केवल थर्ड फोर्थ फिफ्थ एनसीईआरटी आएगी। थोड़ा थोड़ा कुछ टॉपिक्स होते हैं जैसे कि सेपरेशन ऑफ मिक्सचर्स होता है, ठीक है। अगर पेट्रोल की बात हुई है एनसीईआरटी में तो आपकी एट्थ क्लास की एनसीईआरटी में पेट्रोल रिलेटेड इंफॉर्मेशन है, कोल रिलेटेड इंफॉर्मेशन है, वो सारी चीज आपको एक्स्ट्रा पढ़नी पड़ेगी।
चलिए, तो answer to this question will be खमीर, मशरूम ये सब कैसे हैं? मरी हुई चीजों पे उगते हैं, तो C will be the right answer, मृतोपजीव है। बच्चों में रिकेट्स और वयस्कों में अस्थि मृदुता, ठीक है, किसकी कमी से होने वाला रोग है? एक मिनट रुक जाना, यहाँ ऑस्टियोमलेशिया लिखा है, यहाँ अस्थि मृदुता लिखा है। अस्थि मृदुता नहीं, यहाँ पे ऑस्टियोमलेशिया है। अस्थि मृदुता का मतलब ऑस्टियोपोरोसिस होता है, ठीक है। तो बच्चों में रिकेट्स और वयस्कों में ऑस्टियोमलेशिया किसकी कमी से होने वाला रोग है? Rickets in children and osteomalacia in adults are deficiency disease of calcium की कमी से, विटामिन डी की कमी से, आयोडीन की कमी से या लोहे की कमी से। चलिए, तो answer to this question will be, ठीक है, इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? अरे कहाँ गया, इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? ठीक है, देखिए रिकेट्स बच्चों में होता है, वयस्कों में ऑस्टियोमलेशिया लिखा हुआ है, तो जब भी ऑस्टियोमलेशिया की बात आएगी तो vitamin D will be the right answer. But अगर यहां ऑस्टियोमलेशिया नहीं होता, अस्थि मृदुता होता और इंग्लिश में ऑस्टियोपोरोसिस लिखा होता, तो ऑस्टियोपोरोसिस आपका कैल्शियम की कमी से होता है, तब आपका ए आंसर हो जाता। तो answer to this question will be B will be the right answer, B इसका सही जवाब है। नेक्स्ट थिंग इज, अगला क्वेश्चन, शरीर के संरचनात्मक घटकों के निर्माण और रखरखाव के लिए निम्नलिखित में से किस पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है? ठीक है, तो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, fibre. Which of the following nutrient is needed to build and maintain the structural component of the body? Carbohydrate, protein, fats, fibre. बताए। चलिए, तो आपकी ऊपर से नीचे तक आपकी बॉडी में जो भी दिख रहा है वो क्या आपको दिख रहा है? प्रोटीन दिख रहा है, तो B will be the right answer. Next thing is, निम्नलिखित में से आपके आधार में, ओ सॉरी, आपके आहार में अधिकतम रोगे, रोगे मतलब जिसको हम रुक्षांश कहते हैं, प्रदान करेगा? अंडा, टमाटर, गोभी या फिर गेहूं। तो फाइबर आपको सबसे ज्यादा कौन देगा?
तो फाइबर आपको सबसे ज्यादा कौन देगा? ठीक है, अंडा देगा, टमाटर देगा, गोभी देगा या फिर गेहूं देगा? तो very good, answer to this question will be C will be the right answer. पत्ता गोभी आपको सबसे ज्यादा फाइबर प्रोवाइड करेगी, तो सी इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट थिंग इज विटामिन जो विशेष रूप से पशु मूल का है, ठीक है, vitamin B twelve, vitamin B one, vitamin B six, vitamin B two, ठीक है, तो कौन सा विटामिन आपके पशु मूल का है? सर मेरा 85 आया, मैं पास नहीं हुई, पंपा चटर्जी। कोई बात नहीं बेटा पंपा, ठीक है, दिसंबर में फिर से आएगा, दिसंबर जनवरी में फिर से तैयारी कर लो। हर छह महीने बाद CTET का एग्जाम आता है। CTET कोई ऐसा तो है नहीं कि साल भर तुम्हें वेट करना पड़े पूरे साल की। मेडिकल जैसा एग्जाम तो है नहीं कि साल भर वेट करो, आईआईटी जैसा एग्जाम तो है नहीं कि साल भर वेट करो। नहीं, अदर सब्जेक्ट की अभी स्टार्ट नहीं हुई है, मैंने लेना चालू कर दी थी। मेरी नियर अबाउट पाँच से छः क्लास हुई है, क्योंकि बीच में क्या स्टूडियो में आग लग गई थी तो नीचे वाले स्टूडियो मिल नहीं पा रहे थे। चलिए, तो थोड़ी देर पहले आपको बताया था पूरी रूप से, पूरी तरह से पशु मूल का है, ठीक है, और एनिमल्स में बनता है, दैट इज ए आपकी कहाँ बनता है? आंतों में। कौन सी आंत में? बड़ी आंत में, ठीक है, बैक्टीरिया के एक्शन के द्वारा। A will be the right answer, ठीक है, साइनोकोबालामिन, ठीक है, vitamin K, vitamin B seven, vitamin B twelve, ये सब आपके स्मॉल सॉरी लार्ज इंटेस्टाइन में तैयार होते हैं। नेक्स्ट थिंग इज राष्ट्रीय पोषण संस्थान स्थित है नई दिल्ली में, बेंगलुरु में, अहमदाबाद में या फिर हैदराबाद में। तो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन, जिसको शॉर्ट में निन बोला जाता है, एनआईएन, तो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन कहां स्थित है? तो answer to this question will be, ठीक है, national institute of nutrition. Fibre तो अंडे की जर्दी में भी होता है, नहीं, अंडे की जर्दी फैट्स होती है, फाइबर नहीं होती। तो D will be the right answer, Hyderabad.
चलो, निम्नलिखित में से कौन सा जानवर ठंडे खून वाला है? ठीक है, ठंडे खून वाले जानवर ऐसे जानवर होते हैं जो अपनी बॉडी के टेम्परेचर को, ठीक है, एनवायरनमेंट के टेम्परेचर के हिसाब से मेंटेन नहीं कर पाते, इनका फ्लक्चुएट हो जाता है टेम्परेचर, इसलिए इनको सुप्तावस्था वगैरह में जाना पड़ता है। सर ऐप पे ऑल का ऑप्शन नहीं आ रहा है, किसका बेटा? ऑल का मतलब मगरमच्छ, नेवला, लोमड़ी, बंदर। एच टेट टीजीटी की क्लास क्यों नहीं ले रहे हो आप वाईटी पर? फर्स्ट ऑफ ऑल <laughs> मेरे को टीजीटी में एनरोल नहीं किया गया। हाँ, second thing, I will start practice question class for biology for EMRS, HTET, D triple S B, UP TGT, PGT. जो सर बायो पढ़ाते हैं मैंने उनसे बात कर ली है कि सर क्या मैं क्वेश्चन का प्रैक्टिस करवा सकता हूं क्या, तो उन्होंने बोला सर करवा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। तो देखिए आपके दो तरह के, के जानवर है, कोल्ड ब्लडेड और वार्म ब्लडेड। वार्म ब्लडेड में आते हैं आपके कौन कौन? मैमल्स और बर्ड्स, स्तनपायी और पक्षी, और आपके कोल्ड ब्लडेड में आते हैं फिशेस, रेप्टाइल्स और एम्फीबिया। तो answer to this question will be, ये तीनों क्या है आपके मैमल्स हैं, A will be the right answer. App से कैसे जुड़े, कोर्स का क्वेश्चन नहीं मिल रहा, अभी अभी दिखा देता हूं, रुक जाओ, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी पेड़ के तने के छेद में अपना घोंसला बनाता है? Which of the following birds makes its nest in a hole of tree trunk? Sparrow, crow, coppersmith या फिर पिजन। ईवीएस टॉपिक, सब्जेक्ट के टॉपिक कब से शुरू करेंगे बेटा? एप्लीकेशन पे क्लास जो है वो आपका पाँच अक्टूबर से चालू हो जाएगी, बाकी रेस्ट आपका यूट्यूब पे तो सारी क्लासेस चलेंगी चलेंगी। ईशान हेल्प मी आउट, बताओ क्या मदद चाहिए? सर मेरा CTET फिक्स 82 आया है, तो अगर आप एससी, एसटी या फिर ओबीसी कैटेगरी में हो तो आप पास हो, जनरल में हो तो आपको 90 चाहिए।
चलिए, तो answer to this question will be coppersmith, जिसका दूसरा नाम क्या है? बारबेट। हिंदी में इसे आप बसंत गौरी भी बुलाते हो। स्पैरो आपकी घर में बनाती है, कौआ पेड़ की डाल पे सबसे ऊंचा, कबूतर आपके छूटे हुए खंडर या फिर महलों में। नेक्स्ट थिंग इज, अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, मोहेर किससे प्राप्त होता है? भेड़ से, बकरी से, याक से, खरगोश से। तो मोहेर किससे प्राप्त होता है? हाँ, तो ओबीसी वाले नाइन एट्टी टू पे पास है, जनरल वालों को 90 चाहिए, एससी एसटी ओबीसी 82 पे पास। तो मोहेर किससे प्राप्त होता है? चलिए, तो वेरी गुड। तो मोहेर क्या है? मोहेर एक प्रकार का ऊन है, it is a type of wool. और जिस जानवर से ये प्राप्त होता है उस जानवर का नाम है क्या? अंगोरा गोट, अंगोरा बकरी। B will be the right answer. Next thing is, जानवरों के बारे में निम्नलिखित कौन सा तथ्य गलत है? सांप बहरे होते, उनके पैर नहीं होते। वेल और डॉल्फिन अपने भोजन का पता प्रतिध्वनि के माध्यम से लगा सकती है। मेंढक और टोड केवल पानी में रहते, सरीसृप रेंग सकते। तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट आपका गलत है? तो कौन सा स्टेटमेंट आपका गलत है? याक बताए रहे आप सर, वही तो दिक्कत है। जैसे खरबूजा खरबूजे को देख के रंग बदलता है ना, वैसे हमारी बुद्धि घास चक्कर चरने चली जाती है जब कभी कभी, है ना। चलिए, तो answer to this question will be मेंढक और टोड केवल पानी में रहते हैं, ये गलत है। मेंढक और टोड दोनों आपके क्या है? एम्फीबियन है, उभयचर है, और उभयचर आपके पानी जमीन दोनों पे रह सकते। नेपेंथिस एक ऐसा पौधा है जो मेंढकों, कीड़ों, यहां तक कि चूहों को भी फंसाकर खा जाता है। हमारे देश में यह पौधा पाया जाता है असम, उड़ीसा, अरुणाचल या फिर मेघालय।
चलिए, तो answer to this question will be very good. ठीक है, मेघालय की एंडेमिक स्पीशीज है, स्थानीय प्रजाति है, स्थानीय प्रजाति जो उसी एरिया में फिक्स होती है और कहीं देखने को नहीं मिलेगी। नेक्स्ट थिंग इज, दुनिया का सबसे लंबा जहरीला सांप कौन सा है? ब्लैक माम्बा, किंग कोबरा, जालीदार अजगर या फिर एनाकोंडा। सर जी सुपर टेट की प्रैक्टिस कैसे करें, प्लीज रिप्लाई। बेटा सुबह 11 बजे ईवीएस की क्लास चलती है, वो देख लो, उसमें प्रैक्टिस कर लो। चलिए, तो answer to this question will be, देखिए क्वेश्चन क्या पूछा गया है, दुनिया का सबसे लंबा साथ ही साथ में जहरीला। ठीक है, पहली चीज तो लंबा होना चाहिए, दूसरी चीज जहरीला होना चाहिए। तो answer to this question will be B will be the right answer. तो दुनिया का सबसे लंबा जहरीला सांप किंग कोबरा है। ठीक है, अगर क्वेश्चन ये होता दुनिया का सबसे लंबा सांप कौन सा है, तब हम लगा देते क्या, जालीदार अजगर। अगर क्वेश्चन ये होता दुनिया का सबसे जहरीला सांप कौन सा है, तो ऑप्शन में या तो हाइड्रोफिस ढूंढते, हाइड्रोफिस नहीं मिलता, ठीक है, तो हम ढूंढते क्या, दैट इज इनलैंड ताइपन। ठीक है, तो दुनिया का क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन बनाने का तरीका अलग अलग हो सकता है। यहाँ क्वेश्चन में क्या है, सबसे लंबा जहरीला सांप, मतलब लंबा हो और साथ में जहर हो। अजगरों में जहर नहीं होता, अजगर, एनाकोंडा, बोआ, इन सब में जहर देखने को नहीं मिलेगा, ये सब पाइथन फैमिली को बिलोंग करते। सर बिहार टीचर के कोर्स से जुड़ना है ऐप पे, ले बेटा पहले तू परेशान ना हो, ले देख ले, प्रोसेस देख ले, वैसे वैसे फॉलो कर लियो। दो मिनट देना भाई, मैडम को बता दूं मैडम परेशान हो रही है। गूगल पे जाओ, अड्डा 24/7 खोलो, ठीक है, इस पे क्लिक करो, ठीक है, ऑल कोर्सेज पे क्लिक करो यहाँ पे ऊपर, ठीक है, ऑल कोर्सेज पे नहीं क्लिक करो तो ऐसे साइड में तुम्हें बार दिखेगा। यहाँ पे banking, JIIB, SSC, railway, teaching choose करो। ये रहा तुम्हारा बीपीएससी प्राइमरी टीचर, ये रहा तुम्हारा बीपीएससी सेकेंडरी टीचर, ये रहा डी ट्रिपल एस बी, वो रहा CTET, ये रहा टीचिंग महापैक। अगर तुम टीचिंग महापैक ले लो तो सबकी तैयारी कर सकती हो। स्पेसिफिक बीपीएससी चाहिए तो बीपीएससी पे क्लिक कर लो, ठीक है।
जेरा बीपीएससी, बीपीएससी पे क्लिक कर लो, बाय नाउ पे क्लिक कर लो, ठीक है, कूपन कोड लगा लेना वाई सेवन नाइन फोर, ठीक है, अप्लाई कर देना, कंटिन्यू कर देना, नाम, नंबर, ईमेल डालना, कंटिन्यू कर देना, पेमेंट ऑप्शन पूछेगा, यूपीआई वगैरह कर देना, ठीक है, कोर्स मिल जाएगा, मैसेज आ जाएगा, फिर जब क्लास चालू होगी तो क्लास दिखने लगेगी, ठीक है। चलो आ जाओ। नेक्स्ट थिंग इज पश्मीना शॉल के बालों से बनाया जाता है, भेड़ के, बकरी के, खरगोश के, याक के। पश्मीना शॉल बालों से बनाया जाता है, किसके बालों से? तो very good, answer to this question will be, ठीक है, बकरी के बालों से बनाया जाता है। और इस बकरी को अपन क्या बोलते हैं? कश्मीरी गोट, ठीक है, that is Kashmiri goat. B will be the right answer. Next thing is, निम्नलिखित में से भारत का राष्ट्रीय जलीय जंतु है, ठीक है, खारे पानी का मगरमच्छ, समुद्री कछुआ, डुगोंग जिसे समुद्री गाय भी बोलते, या फिर डॉल्फिन। तो which of the following is the national, sir आपकी क्लास चार बजे से हो गई है, अगर आप ईवीएस की तैयारी कर, मतलब ईवीएस CTET की तैयारी कर रहे हो तो चार बजे है, EVS STET, super TET, UP TET, ठीक है, अदर टेट्स जो भी है वो सुबह ग्यारह बजे। तो very good, answer to this question will be D, dolphin, which is found in the river Ganges. एकमात्र ऐसा पक्षी कौन सा है जो पीछे की ओर उड़ सकता है? देखिए नॉर्मली क्या होता है, लेट अस सपोज ये बर्ड है, ठीक है, अब ये बर्ड आगे ही आगे उड़ पाती है, ठीक है, ये आगे को ही ग्लाइड कर पाती है, बट एक ऐसा बर्ड है जो आगे की साइड साथ पीछे भी आ सकता है, ठीक है, तो आगे के साथ साथ वो पीछे को भी आपका उड़ के आ सकता है। सनबर्ड, किंगफिशर, ठीक है, शहद खाने वाला, या फिर हमिंग बर्ड।
चलिए, तो answer to this question will be hummingbird, which is also the smallest bird in the world, which also makes the smallest nest in the world and is the only bird which can fly backward. ठीक है, केवल एकमात्र ऐसा पक्षी है जो कि पीछे आपका उड़ सकता है। नेक्स्ट थिंग इज, जानवरों की त्वचा पे विभिन्न पैटर्न होते हैं। ठीक है, आपने देखा होगा चीते की त्वचा पे अलग चितकबरे होते हैं, जीब्रास पे अलग चितकबरे होते हैं। तो यह मदद करती है मौसम की स्थिति के कारण वे रहते हैं, उनकी शारीरिक शक्ति का संकेत, परावर्तित प्रकाश के कारण, उनकी त्वचा पर बालों के कारण। Due to the weather condition they live in, an indication of their physical strength due to the reflected light, due to the hair on their skin. 90 plus बन रहा है पर मैंने ओबीसी कैटेगरी भर दी फॉर्म में, जबकि मैं सेंटर में जनरल कैटेगरी में आता हूं, क्या मुझे दोबारा देना होगा एग्जाम? पवन विश्नोई जाके CTET के ऑफिस में एक एफिडेविट लगा देना कि ऐसी ऐसी बात है, ऐसी ऐसी हो गई, गलती हो गई, ठीक है, मैंने भरवाया था उससे, उसने ये कर डाल दिया, बाकी वहां पे जाओगे तो वो क्लियर कर देंगे। ठीक है, तो answer to this question will be D will be the right answer. उनकी बॉडी के ऊपर प्रेजेंट हेयर्स के कारण उनके बालों के विभिन्न विभिन्न रहते। हाइड्रोफिस नामक दुनिया का सबसे जहरीला सांप निम्नलिखित में से कौन सा है? एडर, बोआ, कोबरा या समुद्री सांप? तो हाइड्रोफिस नामक दुनिया का सबसे जहरीला सांप निम्नलिखित में से कौन सा है? एडर है, बोआ है, कोबरा है, समुद्री सांप है। तो दुनिया में सबसे जहरीला सांप जो है इस पूरी दुनिया का, वो है आपका हाइड्रोफिस। और ये सांप आपका नॉर्मली जमीन पे घूमता हुआ नहीं मिलेगा, ये सांप आपको मिलेगा कहां पे? समुद्र में, इसलिए इसको सी स्नेक भी बोलते हैं। तो D will be the right answer. Next thing is, koala पाए जाते हैं भारत में, श्रीलंका में, ऑस्ट्रेलिया में, चीन में। बहुत ही सुंदर भालू जैसा दिखने वाला, ठीक है, नॉट भालू बट भालू जैसा दिखता है ये, बहुत ही प्यारी स्पीशीज है और एंडेमिक स्पीशीज है। एंडेमिक मतलब उसी एरिया में मिलेगी और कहीं नहीं देखने को मिलेगी, भारत में, श्रीलंका में, ऑस्ट्रेलिया में या फिर आपके चीन में।
तो answer to this question will be C will be the right answer. C इसका सही जवाब है। नेक्स्ट थिंग इज, निम्नलिखित में से कौन एक सच्ची मछली नहीं है? देखिए मछलियां बेसिकली आपका कशेरुकी जीव होते हैं, कुछ ऐसे जीव भी होते हैं, ठीक है, जिनके नाम में मछली लिखा होता है, तो ऐसे जीव जिनके केवल नाम में मछली है बट रियलिटी में वो मछली नहीं है, ऐसे को हम असत्य मछली बोलते हैं, फॉल्स फिश बोलते हैं। तो आपको इसमें से यही देख के बताना है कि इनमें से आपका कौन सा फॉल्स फिश है। तो very good, answer to this question will be, ठीक है, सिल्वर फिश। सिल्वर फिश एक कीड़े का नाम होता है जो कि बेसिकली कपड़ों में देखने को मिलता है। A will be the right answer. Next thing is, वे जानवर जिनके कान बाहर की तरफ नहीं होते और इनके शरीर पे बाल नहीं होते, वे अंडे देना पसंद करते हैं, वो बच्चों को जन्म देना पसंद करते हैं, वो दोनों देते हैं, या फिर वो पानी में रहते हैं। Sir CTET paper two paid course कब स्टार्ट होगा? बेटा अक्टूबर में, कोमल बेटा अक्टूबर में। तो answer to this question will be, ठीक है, ऐसे जानवर जिनके कान बाहर नहीं होते और अंडे देना पसंद करते हैं वो आपके आ, अंडे देते हैं। A will be the right answer. Next thing is, निम्नलिखित जानवरों में से चुने जिनके कान है लेकिन हम देख नहीं सकते, पक्षी, कुत्ता, कैट या खरगोश। तो ऐसा कौन सा जानवर है जिसके कान तो है बट देख नहीं सकते? Might be possible either fifth और टेंथ ऑफ अक्टूबर। ऐसा कौन सा जानवर है जिसके कान तो है बट हम देख नहीं सकते? Congratulation Chhotan Kumar Prajapati. Answer to this question will be A birds. Next thing is, ठीक है, बाघ और तेंदुआ के शरीर पर धारियां होती है, इस अनुकूलन से इन्हें मदद करते हैं अपने शरीर को ठंडा रखने में, अपने शरीर को गर्म रखने में, परिवेश के साथ मिलने में या फिर सुंदर दिखने में। तो आपने देखा होगा कि बेसिकली आपके बाघ और तेंदुए के पास धारियां होती है, ठीक है, स्ट्राइप्स रहते हैं बॉडी पे या फिर डॉट्स रहते हैं, तो ये इन्हें मदद करती है किसमें?
तो very good, answer to this question will be परिवेश के साथ घुलने मिलने में, C will be the right answer. Project tiger किस वर्ष में लॉन्च किया गया? 1972, 73, 74, 75। मैंने कोड पेड कोर्स लिया, उसमें 3 अक्टूबर शो हो रहा है। हाँ, तो फिर 3 से 5 अक्टूबर के बीच में हो जाएगी स्टार्ट। चलिए, तो answer to this question will be, ठीक है, 1973 फर्स्ट ऑफ अप्रैल में आपका प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च हुआ था। नेक्स्ट थिंग इज, हाथी परियोजना किस वर्ष शुरू हुई थी? 91, 92, 93, 94। तो प्रोजेक्ट एलिफेंट किस सन में आया था? 1974। बाप रे बाप, 73 बेटा, 1 अप्रैल। चलिए, तो प्रोजेक्ट एलिफेंट आपका कब आया था? 1992 में आया था। याद रखिएगा, हाथी आपका विरासत पशु है, हेरिटेज एनिमल है, और सन 2010 में से विरासत पशु का दर्जा दिया गया। नेक्स्ट थिंग इज, मधुमक्खी के डंक में पाए जाने वाला अम्ल C H three C O O H, C H three C double O N A, H C O O H या फिर C two H five C double O H. तो मधुमक्खी के डंक में पाए जाने वाला अम्ल कौन सा है? The acid present in bee sting is. Sir class time, if you are preparing for CTET it is 4 PM, if you are preparing for STET, UPTET, HTET या फिर other TETs it's 11 AM। चलिए, तो आपका मधुमक्खी हो, चाहे आपका बिच्छू हो, चाहे आपका, ठीक है, ततैया हो, चाहे आपकी चींटी हो, सभी में जो मिलता है अम्ल, इसको हम बोलते हैं मिथनोइक अम्ल, या फिर आप इसे फॉर्मिक अम्ल भी बोलते हो। अब देखो, मीथ, आपने मीथ ये वर्ड एक जगह और सुना होगा, मीथेन में, है ना। तो मेथ जहां पे लग जाए इसकी खासियत होती है कि इसमें कार्बन की संख्या कितनी रहेगी, 1 रहेगी। मीथेन का फॉर्मूला क्या है, सी एच फोर। तो इसमें से ऐसी चीज ढूंढो जिसमें कार्बन कितना हो, एक हो। तो यहाँ कितने हैं, 2 कार्बन है, ठीक है, तो ये तो आपका क्या हो गया, एथ हो गया, ठीक है। यहाँ पे आपके 2 कार्बन है बट यहाँ सी ओ ओ एन ए है, ठीक है, तो ये सोडियम एथनोएट हो गया, ठीक है। यहाँ आपका एक ही कार्बन है, तो यही है आपका क्या, methanoic acid, C will be the right answer. यहाँ आपके 3 कार्बन है, तो ये आपका प्रोपियोनोइक एसिड हो गया, ठीक है। तो answer to this question will be C will be the right answer.
जो जानवर नॉक्टर्नल देख सकते हैं वे वस्तुओं को देखते हैं सभी रंगों में, केवल काले और सफेद रंग में, केवल हरे रंग में, केवल लाल रंग में। तो जो जानवर नॉक्टर्नल होते हैं, नॉक्टर्नल मतलब निशाचर, वो कौन से रंग में देखते हैं? चलिए, तो answer to this question will be, देखिए सीधी सी बात है, आप लोगों ने देखा होगा, यूजुअली ऑब्जर्व किया होगा, जब लाइट चली जाती है, घर में लाइट चली जाती है और अमावस्या की रात हो, ठीक है, तो सब एकदम से क्या हो जाता है, वो नीली चादर भी कैसे दिखने लगती है, काली। क्यों? क्योंकि कलर तभी बनेगा जब लाइट होगी, ठीक है। तो रात में आपको सारी चीज कैसी दिखती है, black and white. B will be the right answer. ऐसा क्यों होता है? नॉक्टर्नल जानवरों के पास आपकी आंखों के रेटिना में एक सेल नहीं होती जिसको हम बोलते हैं कोन्स। कोन्स आपकी ऐसी कोशिका है जो कि आपकी कलर देखने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, इसलिए ये जानवर सारे के सारे नॉक्टर्नल्स आपके सारे के सारे कैसे होते हैं, ठीक है, ब्लैक एंड व्हाइट देखते हैं। सात रंग भी केवल कुछ ही जानवर देख सकते हैं। ये है ह्यूमंस, आपका मंकी और एप्स, इनको सात रंग दिखाई देता है। बर्ड्स को आपके यूजुअली चार से पांच रंग दिखाई देते हैं, ठीक है। डॉग को आपके दो से तीन रंग दिखाई देते हैं। बाकी सारे जानवर आपके ब्लैक एंड व्हाइट ही देखते हैं, चाहे दिन में घूमने वाला हो चाहे रात में घूमने वाला हो, ठीक है। तो आपका जो सांड है उसको भी क्या दिखता है, ब्लैक एंड व्हाइट, उसे लाल कलर नहीं दिखता है। तो ये सब फालतू की बातें होती है, सांड लाल कलर के पीछे भागता है, कभी नहीं भागता। पक्षी अपनी गर्दन बहुत बार हिलाते हैं क्योंकि वे उड़ सकते हैं। पक्षियों की आंखें स्थिर है, पक्षियों की आंखें छोटी होती है, इनके कान पंखों से ढके होते हैं। रेड दिखता है ना? हाँ दिखता है। तुम्हारे परिवार से है क्या? अगर तुम्हारे परिवार से है सांड तो दिख जाएगा, नहीं है तुम्हारे परिवार से तो नहीं दिख पाएगा।
चलिए very good, answer to this question will be B will be the right answer. देखिए पक्षियों की आईबॉल्स फिक्स होती है, बट कुछ ऐसे जानवर है जैसे ह्यूमंस, ठीक है, हम लोगों की आईबॉल्स क्या है, मूव करती रहती है। आप इसे ऐसे हिला सकते हो, ऐसे हिला सकते हो, ऐसे हिला सकते हो, ऐसे हिला सकते हो, ऐसे हिला सकते हो। इनकी मूवमेंट के लिए छह मसल्स चाहिए होती है जो कि आपकी आईज में लोकेटेड है, ठीक है। इसलिए आपने देखा होगा मेट्रो वेट्रो पे कोई सुंदर सी लड़की या मैडम जा रही होती है तो आपकी आंखें बिना गर्दन हिलाए भी अब पीछे निकल गई तब मुंडी हिलानी पड़ती है। तो answer to this question will be B will be the right answer की पक्षियों की फिक्स होती है, ठीक है। नेक्स्ट थिंग इज, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी अपनी गर्दन को काफी हद तक पीछे की ओर घुमा सकता है? Very good, answer to this question will be owl, जो कि किताबों में, ठीक है, आपकी जो पब्लिकेशंस की बुक बुकें आती है, अलग-अलग प्रकाशंस की बुक आती है, मैं नाम नहीं बताऊंगा, 360 डिग्री बोलते हैं, बट इन रियलिटी 360 नहीं होता, 270 डिग्री तक मूव कर सकते हैं। B will be the right answer. और आज की क्लास का आखिरी क्वेश्चन दैट इज, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी काफी हद तक पीछे की ओर घुमा सकता है? ये तो वही हो गया, उल्लू। B will be the right answer. चलिए तो भाई आज आखिरी मौका है, ठीक है, आज रात 12 बजे तक का ऑफर है, 77% ऑफ दिया जा रहा है महापैक पे। आपको आप कूपन कोड यूज करें वाई सेवन नाइन फोर, ठीक है, तो जो महापैक है वो आपको थ्री सिक्स समथिंग में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं आपका कल, ठीक है। बाकी आप लोगों को आज एक होमवर्क दिया है मैंने कि आपको पता करके आना है कल कि आपका जो चौवन टाइगर रिजर्व बनाया गया है वो कौन से राज्य में और उसका नाम क्या है, ठीक है। तो मिलते हैं कल, ठीक है, 4 बजे। Till then have a nice day, good day, take care.